चैजे सियराम मालक्ष्मी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे यही हमारी मंगल कामना है तो पौश पुर्नीमा के दीन मालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए हमें कौन काम करना चाहिए हिंदु धर में पुर्नीमा तिथी का बहुत ज़्यादा महत होता है हर माह में पुर्नीमा पड़ती है और इस साल पौश माह की पुर्नीमा चोजनवरी 2023 यानि की कल शुक्रबार को पर रही है पुर्नीमा के दीन भगवान विश्नु माता लक्ष्मी और चंद्रमा की पुजा का बिधान है मानता है कि पौश पुर्नीमा के दीन सुर्ज और चंद्रमा की पुजा करने से सभी मनो कामनाएं पूरी होती है पुर्णीमा के दिन चंद्रमा शंपूर्ण होता है सुर्ज और चंद्रमा शंप सब तक होते हैं पुर्णीमा तिथी के स्वामी चंद्रमा माने गए हैं माननता है कि इस दिन चंद्रदेव के पूजन से मानसिक समझ्याओं से मुक्ति मिलती है पुर्णीमा के दीन दान अशनान और तब करना बहुत लाभकारी होता है पौश पुर्णीमा के दीन कुछ आशान उपाए हैं इस उपाए को अगर किजिएगा तो महालक्षमी की किरपा आप पर बनी रहेगी पौश पुर्णीमा के दीन रात को घी का दीपक जलाकर लक्षमी अस्त्रोत का पाठ करें मानता है कि ऐसा करने से धन लाभ के योग बनते हैं माता लक्षमी का अबतन पुर्णीमा तिथी के लिए ही हुआ था इसलिए मालक्षमी को पुर्णीमा तिथी बहुत प्रिये है बैबाहिक जीवन में सुख प्राप्त हो इसके लिए पुर्णीमा के दिन पीपल के बिरिक्ष पर जल चढ़ाएं मिठाई का भोग लगाएं मानता है कि पुर्णीमा के दिन ऐसा करने से बैबाहिक जीवन सुखद होता है और धनलाव के योग बनते हैं पॉष पुर्णीमा के दिन 11 कोरी पर हल्दी लगाकर उन्हें मालक्षमी को अर्पित करें और उसे अगले दीद एक लाल कपरे में बांध कर जहां पर आप धन रखते हैं जहां पर पैसा रखते हैं उस अस्थान पर रख दें और पुर्णी मातिथी पर कि उनकी पूजाकरे मानता है कि ऐसा करने से जल्द से धन आगमिन होता है धन बैभक की घर में कभी कमी नहीं रहती है